ट्रेन के जनरल बोगी में सफर करने वालों के लिए अब अच्छी ख़वर है दरसल कई बार टिकट न मिलने पर लोगों को जनरल बोगी में सफर करना परता है हलाकि देश की आधी से ज़्यादा आबादी गड़ी भी में जी रही है जो ट्रेन में सफर के लिए जनरल टिकेट ही खड़ीती है ऐसे में जनरल में सफर करने वालों पर खास ध्यान दिया जा रहा है यात्रियों के परिशानियों को देखते हुए रेलवे को पत्र लिखा गया इस पत्र के बाद रेलवे ने एक बड़ा फैसला लिया है आपको बता दे कि इस चिलचिलाती गर्मी में भी गयात्री किस संख्या कम नहीं रहती जिसे देखते हुए रेलवे बोर्ड ने जनरल बोगियों में मूल भूत सुविधाय उपलब्ध कराने के लिए सभी रेलवे जोन को पत्र लिख कर नरदेश दिया है रेलवे बोर्ड यह पत्र सोशल मीडिया पर जारी कर जनरल डिबो की तस्वीरे देख कर की है दरसल सोशल मीडिया पर जनरल कोच में सफर करने वाली गयात्रियों की दुर्दशा आई दिन वाइरल होती रहती है अब इस पर सराहनिय कदम रेलवे बोर्ड की द्वारा उठाये गया है। रेलवे बोर्ड में सदस्या, संचाले निवम, विवसाय, विकास, जया, वर्मा, सिन्हा द्वारा लिखे गए इस पत्र में रेलवे जोन के महा प्रबंदों को से ट्रेनों में खास कर साधारन कोचों में यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए बुनियादी सुविधाय सुनिश्चित करने को कहा गया है। वेंडिंग ट्रॉली की विवस्था करने का नर्देश दिया गया है। इसके अलावा सेवा गुनवत्ता में सुधार के लिए निर्धारित स्टेशनों पर सामाने श्रेनी के डिपो की साफसफाई सुनिश्चित करने के लिए भी नर्देश दिये गया है। चलिए अब ये भी जानते हैं कि दिख्षांस डिजिटल क्लास का फ्री स्ट्रक्चर क्या होगा। नर्षरी से लेकर यूकेजी के लिए 7000, नर्षरी से लेकर दूसरी कख्षा के लिए 12000, नर्षरी से लेकर पांचवी तक के लिए 18000, नर्षरी से लेकर आठवी तक के लिए 24000, नर्षरी से लेकर दसवी तक के लिए 30000, अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दि